नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे स्मार्ट मीटर के बारे में। Bihar में अब स्मार्ट मीटर लगने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें कि प्रदेश के कई हिस्सों में इसमें गड़बड़ी और स्मार्ट मीटर लगाने के मामले जो है वह सामने आए थे। ऐसे में अब बिजली विभाग इन उपभोक्ताओं पर गंभीर हो गया है जो कि स्मार्ट मीटर लगाने से मना करेंगे। Bihar इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई बोर्ड के प्रावधान है कि उपभोक्ता द्वारा दिए गई बिजली के काम में बाधा पहुंचाई जाती है तो उसकी बिजली कनेक्शन काट दिया जा सकता है। भारत सरकार के विद्युत मंत्रालय की तरफ से यह आदेश जो है वह जारी किया गया है। अब जो बात सामने आ रही है उसमें यह बताया जा रहा है कि बिजली कंपनी स्मार्ट मीटर लगाने के लिए पूरी तरह से स्वतंत्र है। बिजली कंपनी को नए मीटर लगाने के लिए उपभोक्ताओं से सहमति लेने की आवश्यकता नहीं होगी। बता दें कि कंपनी अपने अनुसार हर घर में स्मार्ट मीटर लगा सकती है। भारत सरकार की तरफ से जारी आदेश में कहा गया है कि स्मार्ट मीटर हर घर में लगाना अनिवार्य होगा। इसके लिए बिजली कंपनी को किसी की सहमति लेने की जरूरत नहीं होगी। स्मार्ट मीटर प्रीपेड है, इसीलिए पैसा समाप्त होने से स्वतः बिजली कट जाएगी। कहा जा रहा है कि उपभोक्ताओं को इसके लिए बिजली कंपनी को नोटिस देने की भी आवश्यकता नहीं है। उन्होंने यह भी कहा है कि इसके लिए उपभोक्ताओं को स्वयं जागरूक होने की जरूरत है कि मीटर का पैसा कब समाप्त हो, उससे पहले ही उसका हम रिचार्ज करवा दें। आपको बता दें कि आखिर क्यों भारत सरकार को विद्युत विभाग को यह नोटिस जारी करना पड़ा है कि सभी को घर में स्मार्ट मीटर लगाना जरूरी है। बता दें कि सूचना के अधिकार के तहत यह लगातार पूछा जा रहा था कि स्मार्ट मीटर लगाना जरूरी है या नहीं। अब जब भारत सरकार की तरफ से यह आदेश जारी कर दिया गया है तो उसके बाद यह साफ हो गया कि स्मार्ट मीटर सभी घरों में लगाना जरूरी है। इससे सरकार बिजली की चोरी को रोकना और राजस्व घाटे से निजात पाना चाहती है। इधर स्मार्ट मीटर को लेकर बोलते हुए south Bihar power distribution company के जीएम राजस्व अरविंद कुमार ने कहा कि भारत सरकार ने विद्युत मंत्रालय की ओर से स्मार्ट मीटर लगाने के लेकर तीन स्पष्ट आदेश जारी किए हैं। स्मार्ट मीटर लगाना अनिवार्य किया गया है। पहला जो भारत सरकार की तरफ से जो बात कही गई उसमें कहा गया कि स्मार्ट मीटर लगाना अनिवार्य किया गया है। नए मीटर लगाने या फिर पुराने मीटर को बदलने के लिए उपभोक्ताओं से सहमति लेने की आवश्यकता नहीं है। हर घर में मीटर लगने हैं जिसका उपभोक्ताओं को अनुपालन करना होगा। बता दें कि बिजली कंपनी ने मार्च 2025 तक प्रदेश में स्मार्ट मीटर लगाने का लक्ष्य रखा है। आपको यह भी बता दें कि प्रदेश में एक करोड़ सत्तर लाख उपभोक्ता हैं जो कि बिजली का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें से एक लाख सत्तर हजार घरों में अब तक जो है स्मार्ट मीटर लगाया जा चुका है। अब उम्मीद यही की जा रही है कि भारत सरकार की तरफ से जारी इस नए आदेश के बाद इसमें तेजी आएगी और सभी घरों में स्मार्ट मीटर लगाया जा सकता है। स्मार्ट मीटर को लेकर जैसा कि हमने पहले भी कहा कि लगातार भारत सरकार और Bihar सरकार ये चाह रही है कि बिजली चोरी से जो है वह बचा जा सके। अगर स्मार्ट मीटर लग जाएगा तो आपके घर में जितना आप बिजली का इस्तेमाल करेंगे उतना पैसा आपके पास होना चाहिए, तभी जो है आप उसको रिचार्ज करेंगे और उसके बाद से जो है वो आपके घर में बिजली जलेगी। तो स्मार्ट मीटर को लेकर भारत सरकार लगातार सजग है। एक तरह से कहने Bihar सरकार भी बिजली चोरी को लेकर खास करके इससे जो है भारत सरकार को छुट्टी मिल जाएगी। Bihar और Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।